इंदोर स्पेशल टास्क फोर्स विंग ने हवाला कारोबारियों से जुड़े जावरा कमपाउंड में नाकोड़ा कामप्लेक्स में तिस्री मंजल पर बने फ्लेट में दविश दे कर 70,10,000 रुपे बरामत किये हैं मोके से पुलिस ने साथ आरोपियों को हिरासत में लिया है जाहां हवाला से जुड़े कारोबारियों ने फ्लेट के दिवार में गुप्त चेमबर में इन रुपियों को छुपा रखा था इन दोर स्पेशल टास्क फोर्स विभाक ने मुकबिर की सूचना पर छापा मार कारवाई कर जावरा कंपाउंड में नाकोडा कॉंपलेक्स में तिस्ने मंजिल पर बने फ्लेट में दविश दी जहां हवाला कारोबारियों की सूचना थी काफी सर्चिंग के बाद टीम हताश हो गई महीं बानी एक दिवार में कुछ टीम को अजीब लगा जहां चेक करने पर दिवार के अंदर एक गुप्त चेमबर नजर आया जो एक स्पेशल स्केल से चेमबर का दरवाजा खुलता है जिसे खुलने पर हवाला कारोबारियों ने गुप्त चेमबर से सत्तर लाख दस हजार रुपे छुपा रखे थे जो पकड़ाए गए आरोपी सुरेश सोलंगी, राजेंदर, अजे, मेहुल, महाप्रसादपद, सिंग, दशरत और विजे को हिरासत में ले लिए गया है सभी गुजरात के रहने वाले हैं और हवाला का कारोबार करते हैं एस्टिये फ पुलिस को एक स्पेशल जेकेट भी मिला है जिसमें रुपे को छुपा कर रुपे को इदर उदर ले जाया जाता था फिलहाल ये रुपे किसके हैं और इन हवाला कारोबारियों के तार कहा जुड़ हैं इसका पता लगाय जा रहा है हवाला कारोबारियों की गिरफतारी के बाद पुलिस ने रुपे को जब्ट कर income tax विभाग कुश्की जानकरी दी है संभाउन्थ है कि हवाला का रुपिया गुजरात के एक बड़े विपारी का बता जा रहा है जब्त किया गया है और उनके पास से सतर लाग दस अजार रुपए जब्त किये गए है इनके पास नोट गिनने की मशीन और जो नोट स्टेपल करने का बड़ा स्टेपलर होता है वो नौ मुवाइल फोन और इसके अतरिक्त कैलकुलेटर अन्य समगरी जब्त हुगी है कितने समय से का रहा है अभी प्राश्मिक गुस्टाश में उनका कहना है कि दो तीन महने से कर रहा है जो फ्लैट है उस फ्लैट में एक रूम में सीक्रेट चेमबर भी मिला है जिसमें कि कुछ वो इसकेल आदी डालते थे तो इस प्रिंग से वो एक कमपाटमेंट का गेट कि खुल जाता था और उसको खुफिया एक इस तरह का एक चेमर भी मनाया गया था वो भी मिला है सर कहा का का पैसा ही यह अभी आरोप्तियों को पकड़ा गया है उनसे विस्तित जो है पुस्ताच की जा रही है और उससे अभी स्वेस्ट होगा कि यह कहां कहां से हवाला का गारोबार होता था और कोन कोन लोग लिपते हैं